तो अगर आप अंडर डेढ़ लाख बजट में एक बेहतरीन बाइक की तलाश में हैं तो ये Pulsar N150 आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकती है। इस बाइक में कई सारे अपडेट हो चुके हैं, कई सारे नए फीचर्स आ चुके हैं। इसकी एक्स शोरूम प्राइस यूपी में आपको पड़ेगी एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये, ऑन रोड जाती है एक लाख अड़तीस हज़ार, यानी एक लाख अड़तीस हज़ार में आप एक सौ पचास सीसी का मजा ले सकते हैं भाई, जिसकी पावर आपको बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इस बाइक में आपको क्या कुछ नया देखने को मिलता है। तो भाई शुरुआत करते हैं इसके की से। तो की देखो, दो चाबियाँ मिलती हैं, नॉर्मल से की आपको देखने को मिलेगी और दोनों साइड में आपको बजाज की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। चलिए की को इंसर्ट करते हैं। भाई जैसे ही की को इंसर्ट करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे ही बाइक को स्टार्ट करोगे ना, ये देखिए, तो यहाँ पे जो इसके डीआरएल हैं वो विजिबल हो जाते हैं दोनों साइड में। काफ़ी ज़्यादा यूनिक डीआरएल आपको मिलने लगे हैं और सामने में आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट का सेटअप देखने को मिलता है, जो कि कुछ ऐसा आपको मिलने वाला है। तो फ्रंट लुक यार काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव है, एक नया ग्राफिक्स आपको देखने को मिल रहा है जिसमें आपको व्हाइट एंड रेड कलर के ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोर टाइप के सस्पेंशन मिल रहे हैं। फ्रंट में रिगार्ड आपको डुअल टोन कलर के साथ मिलता है। फ्रंट में आपको यहाँ पे शाइनिंग ब्लैक और पीछे में आपको मैट ब्लैक का पार्ट देखने को मिलेगा। सिंगल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में मिल जाता है। 90 बाई 90 सेक्शन के टायर मिलते हैं। 17 इंच के आपको व्हील्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको एमआरएफ का एक दमदार टायर मिलता है ट्यूबलेस के साथ में। फ्रंट डिस्क ब्रेक भैया काफ़ी ज़्यादा बड़ी मिलती है आपको, ये देखिए 260 एम एम की आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है और इसके रियर में आपको भी डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है। अब इसमें दो वेरिएंट आते हैं, एक तो फ्रंट में डिस्क ब्रेक और दूसरा आपको रियर में ड्रम ब्रेक मिलता है। और एक वेरिएंट ऐसा है जिसमें आपको डुअल डिस्क के साथ में सिंगल चैनल एबीएस मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको डुअल डिस्क मिल रहा है भाई। उसके बाद किक स्टार्ट का ऑप्शन भी है। एक सौ पैंसठ एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर कर रही है कंपनी, तो रोड के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा ऊंची रहने वाली है ये बाइक। अब देखिए इसका जो इंजन है, एक दमदार इंजन आपको मिलता है। 149.68 सीसी का आपको air cooled single cylinder four stroke B S six F I E twenty update के साथ में, जिसकी जो मैक्सिमम पावर है 14.5 पी एस की है 8500 आर पी एम पे, और जो टॉर्क आपको मिलता है 13.5 एन एम का मिलता है 6000 आर पी एम पे। पावर टू वेट रेशियो भी इस बाइक का काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है, क्योंकि जो इसका वजन है टोटल 145 केजी का आपको मिल रहा है। इस बाइक में आपको साइड स्टैंड, मेन स्टैंड दोनों मिल जाता है। यहाँ पे देखिए आपको इंजन पे बजाज की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी आपको 14 लीटर की मिलती है और फ्यूल टैंक पे आपको एक नया ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको व्हाइट का पार्ट, रेड का पार्ट देखने को मिलेगा। और फ्यूल टैंक का जो कलर है भाई वो भी आपको डुअल टोन कलर देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको यहाँ पे शाइनिंग ब्लैक और यहाँ पे देखिए तो आपको मैट ब्लैक वाला स्टिकर्स देखने को मिल रहा है। और पल्सर का आपको थ्री डी लोगो मिलता है क्रोम अपडेट के साथ में। उसके बाद सीट देखिए तो सीट काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। 795 एम एम की आपको सीट हाइट मिलती है, सिंगल पीस सीट मिलती है। तो यहाँ पे अगर कहें ना कि ये बाइक फैमिली बाइक है पूरी तरीके से, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ये बाइक जो है आप फैमिली पर्पज के हिसाब से भी यूज कर सकते हो, डेली कम्यूट भी इस बाइक से आप कर पाओगे, क्योंकि अगर स्प्लिट सीट होती तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है फैमिली पर्पज के हिसाब से। बाकी सीट कवर अगर आप देखोगे n150 यहाँ पे लिखा हुआ है और सीट कवर इसका काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर लग रहा है भाई। पीछे की साइड में आपको एमआरएफ कंपनी का ही एक ट्यूबलेस टायर देखने को मिल रहा है और पीछे में आपको 120 बाई 80 सेक्शन के टायर मिलते हैं, 17 इंच के आपको व्हील्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पे भी आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है भाई। पीछे में आपको टायर हगर जैसे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। इसका जो स्विंगआर्म है वो आपको एल्युमिनियम का मिलता है, अंडर बेली आपको एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। पीछे की साइड में आपको यहाँ पे देखोगे मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल रहा है, तो भाई पूरी तरीके से एडजस्टेबल है। इसकी जो टेल लाइट है आपको एलईडी में मिलती है और टेल लाइट का जो शेप है कुछ ऐसा आपको मिलने वाला है। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लाइट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, लेकिन इंडिकेटर आपको वही हालोजन वाले मिलेंगे, आगे भी और पीछे भी। n150 का जो ग्रैब हैंडल है आपको सिंगल पीस मिलता है, स्प्लिट टाइप में मिलता है, तो भाई कुछ ऐसा आपको मिलने वाला है। बाकी इसके जो फुट पैक्स हैं वो कुछ ऐसे आपको मिलेंगे। जो पिलियन वाले फुट पैक्स हैं वो आपको फोल्डिंग में मिलते हैं और जो राइडर वाले हैं वो आपको मिलते हैं भाई स्प्रिंग वाले। और यहाँ पे कंपनी ने रबड़ का यूज किया है। Five speed manual transmission gear box आपको इस बाइक में देखने को मिलेंगे। तो अगर देखा जाए फ्यूल टैंक पे तो यहाँ पे एयर बिंड के लिए जगह मिलती है, यानी एयर पासिंग के लिए यहाँ पे जगह आपको देखने को मिल जाएगी। फ्यूल टैंक का टॉप डिजाइन आपको कुछ ऐसा मिलने वाला है। यहाँ पे आप यूएसबी केबल लगा के फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हैं। ये एक नया अपडेट आपको यहाँ पे मिल रहा है। अगर हैंडल बार देखोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट हैंडल बार देखने को मिलता है, जिससे क्या होता है जब आप बाइक को चला रहे होते हो तो आपको बाइक कट करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है। और यहाँ पे देखिए तो आगे में आपको पास का स्विच देखने को मिलेगा, ये वाला हाई बीम लो बीम यही वाला जो स्विच है वो काम करेगा। ये वाले कनेक्टिविटी वाले बटन हैं, जब आप अपने बाइक में कनेक्टिविटी वाले फीचर्स को यूज करोगे बिलिंग करने के बाद में, तब ये बटन का यूज होगा। यहाँ पे इंडिकेटर के बटन है, ये हॉर्न का बटन हो गया और यहाँ पे इंजन की किल स्विच है और यहाँ पे पावर स्टार्ट का बटन है। सिंगल पाइप हैंडल बार आपको यहाँ पे कंपनी ऑफर कर रही है। मिरर की जो क्वालिटी है कुछ ऐसी रहने वाली है। तो जो इसका रियर व्यू मिरर है वो भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इंस्ट्रूमेंट कंसोल पूरी तरीके से भाई अपडेट हो चुका है, जिसमें आपको यहाँ पे गियर इंडिकेशन पोजीशन मिल रहा है, टाइमिंग मिल रही है और इसके बाद आरपीएम मीटर मिल रहा है। यहाँ पे देखोगे तो फ्यूल इंडिकेशन शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको किलोमीटर की डिटेल, ऑडोमीटर की डिटेल, ट्रिप मीटर की डिटेल, ये सारी डिटेल आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। इसके बाद एबीएस की लाइट आपको यहाँ मिलेगी, इंजन की चेक लाइट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। यहाँ पे आप कनेक्टिविटी वाले फीचर्स का भी यूज कर सकते हो, जिसमें आपको कॉल, एसएमएस, अलर्ट की डिटेल की जानकारी मिल जाएगी। बैठे बिठाए अपने स्क्रीन पे आप चेकआउट कर सकते हो। इसकी टॉप स्पीड की बात करें भाई तो इसकी जो टॉप स्पीड है लगभग आपको 120 किलोमीटर पर आवर की देखने को मिलेगी। तो इसकी टॉप स्पीड भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। सबसे अच्छी बात है कि इस बाइक को अगर आप परचेज करते हो तो 45 के एम की आपको माइलेज मिल जाएगी। अब 150 सीसी में 45 के एम की माइलेज अपने आप में बहुत ज़्यादा भाई खास होने वाला है।
यार फाइनली सुन लेते हैं N150 updated model का साउंड आपको कैसा मिल रहा है। तो देखिए अभी जो मैं आपको सुनाऊंगा वो बिल्कुल बेस साउंड होगा स्टार्ट करते टाइम। तो भाई स्टार्ट करने पे साउंड आपको कुछ ऐसी मिलेगी। अब थोड़ा सा मैं थ्रोटल देता हूँ, रैप करता हूँ। तो भाई जब आप इसको स्टार्ट करके और थ्रोटल दोगे तो साउंड आपको कुछ ऐसी मिलेगी। और यार इसका साउंड अपने आप में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जब आप इस बाइक को राइड करोगे तभी आपको पता चलेगा। तो अगर आप इस बाइक को परचेज करना चाहते हैं, अगर आप यूपी से हैं, अगर आप बहराइच से हैं या फिर भिनगा से हैं या फिर तुलसीपुर से हैं, अगर आसपास की किसी भी साइड से हैं तो ये बाइक आपको अवेलेबल हो जाएगी सिंह बजाज सिरसिया श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में। स्क्रीन पे आपको नंबर्स हो रहा है। और अगर आप वीडियो के रेफरेंस से आते हैं, इस बाइक को परचेज करते हैं तो डेफिनेटली आपको पंद्रह सौ रुपये का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। आपको बस ये बोलना है कि ये वीडियो मैंने Universal Bike Knowledge चैनल पे देखा था, तो आपको पंद्रह सौ रुपये का बेनिफिट भी हो सकता है। I hope मैंने इस बाइक के बारे में सब कुछ आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है इस बाइक से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। उस सवाल का मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।